सभी लोग जूट जाएँ जबाइज्टी से चितने साथी है आज थारी आज़ाओ तुखले जिबाइज दिज़ें लेट से स्टार्ट जितने भी साथी जुड़े हैं अधिक सेधी ग्रुपों में अधिक सेयर करते रहें अधिक सेयर के सामने जो ब्रीज है जो मंदिर भी साथी जुड़े हैं जो रास्ते में निकल चुके हैं अधिक सेयर के सामने जो ब्रीज है जो मंदिर है उसके नीचे जहां आप और हमेशा मिलते हैं वहीं हम लोग आपको इंतजार कर रहे हैं आपके तमाम साथी यहां पर आ चुके हैं और बहुत से साथी रास्ते में हैं और एक निवेधन है जो साथी अभी तक घरों से नहीं निकले हैं जो साथी करीब चार बजे भोर तक यहां पहुंच सकते हैं तो तुरंत अपना बयाग उठाए है और निकल ले यह आपसे अगरा है निवेधन है कल का दिन आपके लिए बहुत बड़ा है जो इंपूट मिल रहा है जो जानकरियां मिल रही है कि अगर सुबह होते होते दिन का सूरज निकलने के पहले अगर हमारी संख्या परयाथ रहती है तो सुबह हमारा डेलेगेशन मानी मुख्यमंत्री जी से मिलने हर हाल में जाएगा अग्ताय आपको करना है कि अगर आपका संख्या बल ठीक रहा तो सुबह प्रशासन ने कहा है कि आप लोग कहीं कूछ नहीं करेंगे कहीं प्रदर्शन नहीं करेंगे सुबह दिन निकलने के पहले हम आपको मुख्यमंत्री जी से मुलता जरूर करवाएंगे ऐसा अस्वाशन हम लोगों को मिला है अब सब आप लोग के उपर है कि जितनी हमारी संख्या होगी उतनी हमारी संभावना है बटी जाएंगे आप सभी लोग जो निकल सकते हैं वो तुरन दिखले और जो भी साथी आ रहे हैं इस आखरी निवेदन के साथ की वो कहीं भट्टेंगे नहीं सीधे SCRT के पास जो ब्रीज है उसके नीचे आप मंदिर वाला रास्ता पकड़के नीचे आएंगे वही पर हम सभी लोग मिलेंगे आप सब का इंतजार करेंगे आप सभी का बहुत बहुत आभात जो साथी आ रहे हैं बाकी बातों के लिए हमारे साथ हम रेंद जुड़े हैं रज्जीद भाई हैं राहूल हैं सब लोग अपना बारी-बारी से बात लखे हैं सबी भाईयों को नमस्कार निवेदन यही करता हूँ बड़े भाई लगभग लगभग संख्या आच चुकी है यहाँ पर और मैं आप लोगों से ही आग रह करने आया हूँ कि भाई जो हमारे लखनों से सटे हुए जनपद हैं जिसे बारा बंकी हो गया सीतापूर हो गया प्रसासन के विद्वारा और जो भी इनपूट मिलें उनमें यही बताया गया कि संभावता आपको फिलें संभावता नहीं चुकी मोहर लग चुकी है उसमें कि आप लोगों कर मुख्यमंत्री के साथ नीटिंग फिक्स हुई लेकिन यदि रख्तिकत तौर पर 4-5 लोग य तो मैं अभी आप लोगों से ही निवेदन कर रहा हूं कि आप लोग कहीं न कहीं यदि थोड़ा सा साथ देंगे चुकी आप ही लोगों की ताकत से ही हम लोग आगे बढ़ पाएंगे गत्तिकत तोर पर बहुत प्रयास किया जाएगा लेकिन वो हमेशा असफलता में आएग चुकी आप सभी को पता है एकता में सक्ति होती है तो निवेदन सभी से करता हूं हाथ जोड के मेरा निवेदन है सभी से जो भी हमारे भाएं हैं अपनी डीडी लेके और अपने वो दिन याद करिये चाहे वो एक जून का दिन रहा हो या चाहे 26 जून वाला दिन रहा हो ज करता हूं कि आप लोगों ने साथ दिया तो इसी डीडी से आपकी कमस्लिंग होगी कोई रोंक नहीं पाएगा बस आप साथ दिये यदि आप 26 जून को रोए हैं एक जून को रोए हैं तो उसका आपको पह्याम भी जल्द ही मिलने वाला है बस अपेच्छा यही कि आप लोग स यहां साथ बज़ें आप लोगों को सियाइटी के सामने आफ भी को अपता है हमार मंचिर वर्फरंड नीचे आप तीन आप रहा हैं चाही एक बज़ें होई पाट हैं यहां हमसे संपरकर करें जो हमारे जानने वाले हैं आप हमसे संपरकर के राप में किसी भीड़ा है दो जिनको आनक करते हर हाल में हमें मुख्य मंत्री जी किया पहुंचना है तो आप लोग सोच रहे हैं मुझे तमाम है इधार घर तो कहीं कुछ नहीं है आप लोग सीधे लखनव कूछ करिए क्योंकि आपकी लड़ाई है आपको स्वयम आकर वहां लड़ना पड़ेगा अगर काउंसलिंग होती तो आप अपनी डीदी लेके अपने आप अपने माँ बाप भाई भावी भावजा सब को लेके जाती है लेकिन आज जब जरूरत आपकी है यहां आपकी नवकरी के लिए तब देख रहे हैं कि कल क्या हो जाएगा कल डिसाइड हो जाए तब निकले परसों देख रहे हैं धरना चलने लगे तो कुछ नहीं जो भी साती अभी घर से निकल गया है बहुत अच् नव में हैं या थवा साम चार बज़े तक यहां आ जाएं अगर उनको सारी फोर्मेशन पता हो कहां ताना है तो सोगुड वो आप नहीं मिलेंगे अगर अब भी जागे तो समझ लिजे यह लाश धना होगा है इसके बाद आप लोग कभी घर से निकलने की कुछिस ना कीजेगा और सभी टीमें एक हैं सब के मट एक हैं वो सारी चीजे आपको दिखने लगेंगी कल से लेकिन अभी आपको निकलना होगा आपके पास कोने के लिए कुछ कुछ नहीं है यह सोच के निकलने के लिए आपको 42,000 और नाव्गरिनी है होने के लिए कहा सक्व्त्य आपके साथ हैं के लाड़ में लोग संघर्श करें सब्के पास फोन वगर आने लगे है तो आप लोग अस्वास्थ जाएए डीडीवडी बनवाए हो तो ले के आईए लेकिन उपस्थिति आपकी अनिमार है उचाये गल्स हो जितनी अधिक सदी गल्स हो या फिर बहने हो भावियां हो सभी लोग उन्लोग घरों से निकलें चुपकी उनकी लड़ाई स्वयम की राइए है विद्धिक लड़ा जब जरूरत आपकी लड़ाई के लिए है तो आपको आगे आना पड़ेगा और समस्त प्रजेस के विद्धिक लोग देख रहे हैं और जो भी जाग्रूप लोग हैं को कॉल करके सबको समझाएं कि भोग तक लटनवों में पहुंचना है तमाम यहां कम से कम 200-300 लोग उप आपकी उपस्थित चाहते हैं इसी के साथ सभी साथियों को भूरात्री लेकिन आएज़रूर आप सभी साथियों को आगे क्या करना है कि इस प्लानिंग से करना है सभी चर्चा है हुचपी है अब बस इंतजार है, तो आप सबूंगों का को रहा हाल। दो साल ही हमारे लखनौ आचुके हैं, उन से बिनम्र निमेदल है, कि वो लोग सुभए 4 बजए हर मैं। जो लखनौ में हैं, जैसे कहीं रुके हुए है, तो वो लोग जो आ सकते हैं वो अभी आ जाएं नहीं तो सुबह जो है तीन शे चार बज़े हर हाल में आप चार बज़े यहां पहुंच जाईए कि चार बज़े आप लखनों में होते हुए अगर चार बज़े बात पोचेंगे तो इस चीज का कोई मतलब नहीं रह जाएगा जो आपकी प्लानिंग, यहाँ पे सब लोगों की प्लानिंग है, उस प्लानिंग के तहित हमें आगे पाम करना है और जो ये आरच्छन की लडाई हम लोगों ने सुरू की है, तो उसको एक सही दिशा देने के लिए आप सभी लोगों की उपसिति यहाँ पर अन्वार है इसलिएए आप सभी लोगों की उपसिती इंगार है, जितनी ज्यादा संख्या में आप सभी लोगायेंगे, उतनी ही जल्दी हम लोगों को लिया मिलेंगा बढूर उसभी लोगों को अतना वल मिलेगा और इसे कसाथ हम अपनी बात को समाथ करते हैं दिया, देखे आप लोगों को पता है कि धरना किसलिए यहाँ पे तिकठा हुआ है, भरती तो पूरी हो चुकी है, आप लोगों को पता है, तीसरी लिस्ट आने वाली थी वो आ चुकी है, बचा कुछ नहीं है, मतलब यह कि आप जितना खोना था खो चुके हैं, पाने के के से परसासन के लोग आगर के यहाँ पे पूछ रहे हैं, भीया, क्या मेटर, आप लोग क्यों इकठा हो रहे हैं, और अभी तो दस निट पहले की बात है कि यहाँ तक हो रहा है कि मुख्यमंतरी तक मुलाकात होगी हमारी, डेलीगेसन टीम का नाम भी मांगा जा रहा है, लेकिन अभी डेलीगेसन टीम को टीम का नाम कोई नहीं दिया जाएगा, आपकी उपस्थिती बताएगी कि कौन वहाँ पे जाएगा, आपकी संख्या निर्धायत करेगी कौन वहाँ पे जाएगा अपनी बात को रखने के लिए, तो भीया, घर बैटके अगर आप यह सोच करना पड़ेगा, लेकिन हाँ, अगर आप जोस और जुनून के साथ आज आएगे, अगर आप एक लाठी खा लेंगे आज के डेट में, तो साइक जिंदगी भर जो पैसे की वज़ा से जो आप लाठी खाते रहेंगे, उससे आप बच जाएगे, तो जितनी ज्यादा संख् आप लोग आजाएगे, लेकिन ये मांग के चलिए, मांग एक है कि आयोग की रिपोल्ट लागू करो, समबैदाहने के लाठी खाते रहेंगे, अगर आप लोग आप लोग आजाएगे, हमारे पास जो लेगल रिपोल्ट है, उसके एकार्डी हम लेना क्या है, आप सोच लि समबैदानी कदिकार का जो खनन हुआ उसको पूरा करो, जान चली जाएगी, लेकिन बाइया एक बात जान लीजिए, नौकरी तो ले करके आएंगे, समबैदानी कदिकार जो दिया गया है, उस पर जरासा भी आच नहीं आने देंगे, मतलब ये आप कह सकते हैं कि हम उसको समबैदानी कदिकार देंगे, तो अजर आप चाहते हैं कि ऐसा कुछ ना हो और कुछ हो जाए, मतलब कुछ होने का मतलब ये कि आपको नियुक्ति पत्र मिल जाए, तो भी आप आ जाओ, ताकि हमको अकेले ना मारें वो, है ना, हजार, दो, हजार, तीन, हजार, चार, हजा रहेगे ना, तो वो डरेंगे भी या, चुनाओ सामने है, इस से अच्छा गोल्डेन चांस आपको नहीं मिलने वाला है, घर बैटके आ, तो जिन्दगी भर गुट गुट के मरिये, कितकल आ जाईए, हो सकता कल के स्ट्रिगल से आपको एक नहीं जिन्दगी मिल जाएगा, सारी टीमें एक है, सबका विचार एक है, सबका मत एक है, आप लोग अपने मन का ब्रहमधूर करिया, हाँ, डेलीगेशन टीम में अभी कौन जाएगा, वो यहाँ पर कोई नहीं डिसाइड कर पाएगा, वो आपकी संख्या पर डिसाइड करेगा, कि आपकी संख्या क्या उसी के हिसाब से डिसाइड होगा कि कौन जाएगा, तो भी आप घर पे बैठे रहोगे न, तो हो सकता है कि आप जो सोच रहे हो ना हो पाए, तो चले आओ, आपकी हिसाब से हिसाइड करें काम होंगे, और विसेश कर जो आसपास की लोगाँ कि लोगाँ किलो मीटर, 200 किलो आपकी अच्छा रावल भाई में आपको आपको बुलाना चाह रहा है, तो आज सारी टीम है हमारी एच है, और साहे लोग एक प्लेटपॉम पर यहाँ पर खड़े होकर आप से आगरे करने का मतलग यह नहीं कि लड़के की और हमारे किसी की साथी है, या मेरी पूद की है, कोई बराती नहीं हम आपको बुलाना चाह, समझ्या है यह है कि आपकी जो समझ्या वही मेरी भी समस्या है, नोकरी आपको भी चाहि नोकरी अमको भी चाहिए, तो आप लोगों से बिस्येस आख रहा है कि जो लोग नजदी के हमों किसी भी हाल में निकल लें, उपस्तिती आगर तक भी आये तो ठीके आगट 6 वजीया तो कोई मतलब नहीं है वजाएं जो हमारे टीम का प्लान है बहुत फी एवन प्लान नहीं हो सकता अभी तक हम लोगों ने बहुत सारे रिंए बहुत उर्गिया कोई इसने आप जालों से अपी लेकि निश्चतुरों से कल निकले। एक बीचेश बात मैं आप लोगों से बता दो जिसको लेकर सस्पेंस आप लोगों के में बना हुआ है कि 5844 की आयोग की रिकोट की 27 की स्टोग। इसकातियों ये बहुत बड़ी समस्या है हमारे समाज की हमारे लोगों की ये घर बैटकर सारे ब्रह्म अपने दिमाग में पाल लेती है और क्या कैर आप पूरा नहीं सुनते हैं 5844 कोई बात ही नहीं है उस रिपोर्ट में पूरा पड़ो तो सही आप उसकी सिर्फ और सिर्फ हमें ये मनवाना है कि आप आयो की रिपोर्ट को मानों और आयो की रिपोर्ट का मानने का मतलब ये है आप फोड़ा भी समझदार रहे हैं तो जान जाएए के 27 और 21 परषेंट साथ साफ उसमने लिखा हुआ है कि ये पूरा नहीं किया गया है लिस्त नहीं आए तो अपने डीडी लेकर आए उनको एक जोस्त दिया जा रहा है कि आपके डीडी नहीं जाएगी इसका मतलब यह नहीं हुआ कि जो थर्ड से छटे सिर्फ वही आए हम उनके लिए कह रहे हैं हम सब के लिए कह रहे हैं जो हमारे 27% के आरच्छन में आ सकते है जो याची है चाय आयोग में चाय कोट में चाय कहीं भी तो साथियों सबसे अपील है निश्ची तुरूप से अपनी उपस्तिती अनिवार करिए कल और यह अपनी आधरी लड़ाई है विशेस बाती है कुछ लोग लपनों में है उनको पता नहीं कल करना क्या है तो आप अ जाएगा चार बजे हम लोग यहां पर मिलेंगे और उसके बाद आपको प्लान बता दी जाएगे प्लान यहां पर आम नहीं आपको बता पा रहे हैं समस्ता हैं समझ सकते हैं तो निश्ची तुरूप के अनिवार करिए और आप जहां भी हैं सबसे अगर कोई दिक्कत हो त इसके सिवा हमारे संपोष भाई, अम्रेंद्र भाई, फिजे फाई और अन्ने सभी हमारे मित्रलगर्ण आप लोगों को इंप्रॉम कर तुके हैं यह आप कत्ता ही मुत सोचिए कि मिलने वाला क्या है आप पहले अपने अभिकारों के लिए थां से निकलेगे तो मैं आपक कि वर्ती के बारे में सोचेंगे क्या होगा क्या नहीं होगा आप अपने अधिकार को लेने की पोसिस मेरी है जो लड़ा है